देश में बढ़ती सब्जियों के दामों को लेकर अब सियासत तेज हो गई है। देश में मानसून की दस्तक के साथ ही हरी सब्जियों के दाम सातवें आसमान पर पहुंचने लगे हैं। हर घर की शान कहा जाने वाला टमाटर सौ रुपए के पार बिक रहा है। महिला कांग्रेस ने बढ़ती महंगाई के लिए केंद्र सरकार को जिम्मेदार ठहराया है। राजधानी भोपाल के रोशनपुरा चौराहे पर अनूठे अंदाज में हरी सब्जियों की माला पहनकर नारेबाजी करते हुए जमकर विरोध प्रदर्शन किया। महिला कांग्रेस के अध्यक्ष विभा पटेल ने शिवराज और मोदी सरकार पर निशाना साधते हुए कहा कि सब्जियों के दाम आसमान छू रहे हैं, महिलाओं का घर चलाना मुश्किल हो गया है। अब सब्जियां गले में डालकर शोभा बनने की चीज रह गई है। कांग्रेसियों का कहना है कि जो शिवराज मामा लाडली बहना योजना के तहत महिलाओं को एक हजार रुपए दे रहे हैं तो वहीं दूसरे हाथ से छीनने का भी काम कर रहे हैं।
महिला कांग्रेस ने आज यहाँ भोपाल का प्रदर्शन रखा है। आज हर जिले में महिला कांग्रेस महंगाई के विरोध में प्रदर्शन कर रही है। टमाटर जैसी आम सब्जी जो हर गृहिणी की आवश्यकता है, आज सौ रुपए से ऊपर पहुंच गई है। प्रधानमंत्री को शर्म नहीं आती, मुख्यमंत्री उनसे झूठ बुलवाते हैं कि केंद्र जो भाजपा शासित राज्य हैं वहां पर महंगाई कम है, जबकि यहाँ पर ही पेट्रोल 108 रुपए से ऊपर हो चुका है। और इसी तरह जो शक्कर के दाम है चवालीस रुपए हो गए हैं। तेल की कीमतें पहले ही आसमान को छू रही हैं। गैस सिलेंडर 1130 का है, तो हजार रुपए देने का जो मुख्यमंत्री ने दावा किया है उसमें तो गैस सिलेंडर भी नहीं आएगा। तो महिलाएं आज अपनी रसोई कैसे चलाएं, कैसे किचन का खर्चा उठाएं, हम लोग आज इसी को लेकर परेशान हैं और प्रदर्शन कर रहे हैं। देखिए, टमाटर और मिर्ची जो आम सब्जियां हुआ करती थी जिससे गरीब लोग अपना पेट भर लेते थे, आज शोभा की वस्तु है। महिलाएं इसको शोभा के रूप में हम लोगों ने पहना है और अब ये शोभा ही देगी। और मैं तो मुझे लग रहा है कुछ दिन बाद कहीं अमीर लोग इसे तिजोरी में ना रखने।